आज हम देखेंगे त्रिभुज की रचना करने से संबंधित उदाहरण जब दो भुजाओं की लंबाई और उनके बीच का कोण दिया हो। समकोण समद्विबाहु त्रिभुज यानी राइट एंगल आइसोसेलेस triangle के कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज के अलावा अन्य भुजा की लंबाई 5.2 सेंटीमीटर है। समकोण समद्विबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। यहाँ हमें त्रिभुज बनाने के लिए सिर्फ़ एक माप दिया है। क्या यह काफ़ी है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यहाँ हमें सिर्फ़ एक माप ज़रूर दिया है, लेकिन साथ में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी दी है। जैसे हमें एक समकोण समद्विबाहु त्रिभुज की रचना करनी है। समकोण से पता चलता है कि त्रिभुज में एक समकोण है, यानी कि 90 डिग्री का कोण है। और समद्विबाहु से पता चलता है कि इस त्रिभुज में कर्ण के अलावा अन्य दो भुजाएँ बराबर है। संक्षेप में कहें तो हमें एक त्रिभुज एलएमएन की रचना करनी है, जिसमें भुजा MN बराबर भुजा ML बराबर 5.2 सेंटीमीटर है और कोण M बराबर 90 डिग्री है। यहाँ हम SAS कसौटी यानी SAS criterion के अंतर्गत त्रिभुज LMN की रचना कर सकते हैं। चलिए अब त्रिभुज LMN की रचना करें। पहला चरण, पहले हम रूलर की सहायता से 5.2 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचेंगे। रेखाखंड को नाम देंगे MN। दूसरा चरण, जैसा कि हमें ज्ञात है कि कोण M का माप 90 डिग्री है, इसलिए हम किरण MO खींचेंगे। किरण MO रेखाखंड MN के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है। तीसरा चरण, हमें दूसरी भुजा की लंबाई ज्ञात है, जिसका माप 5.2 सेंटीमीटर है, इसलिए हम प्रकार के फैलाव को MN भुजा के माप 5.2 सेंटीमीटर के बराबर खोलेंगे। अब 5.2 सेंटीमीटर की त्रिज्या लेकर और बिंदु M को केंद्र मानकर एक चाप खींचेंगे। चाप किरण MO को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। इस बिंदु को हम L नाम देंगे। भुजा ML त्रिभुज LMN की दूसरी भुजा है। चौथा चरण, अब त्रिभुज की दो भुजाओं की रचना हुई है। हम बिंदु L को बिंदु N से जोड़कर त्रिभुज की तीसरी भुजा यानी कि त्रिभुज LMN का कर्ण LN खींच लेंगे। इस प्रकार हमने एक समकोण समद्विबाहु त्रिभुज LMN की रचना कर ली है, जिसमें भुजा MN बराबर भुजा ML बराबर 5.2 सेंटीमीटर है और कोण M बराबर 90 डिग्री है।
तो आज हमने देखा त्रिभुज की रचना करने से संबंधित उदाहरण जब दो भुजाओं की लंबाई और उनके बीच का कोण दिया हो।